दोस्तों, अगर आप PhonePe का इस्तेमाल करते हैं और अगर आप चाहते हैं कि हम अपने PhonePe में एक से अधिक बैंक अकाउंट कैसे ऐड कर सकते हैं, दो करें या तीन करें, जितना भी आपको करना है आप बहुत ही आसानी तरीके से कर सकते हैं। कैसे अपने PhonePe में एक से अधिक बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं और दोस्तों आप जितना भी PhonePe में बैंक अकाउंट ऐड करते हैं उन सभी बैंकों को आप कैसे मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि आपने जो पहला बैंक अकाउंट ऐड किया उससे अगर आप लेन देन करना चाहते हैं PhonePe में तो कैसे आपको लेन देन करना है, या फिर आपने जो बैंक अकाउंट ऐड किया उससे आप फिर लेन देन कैसे कर सकते हैं, तो इसको भी हम आगे बताने वाले हैं। तो शुरू से लास्ट तक हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहना है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल जरूर कर लेना है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको PhonePe एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको प्रोफाइल मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों, आपके PhonePe में जितना भी पहले से बैंक अकाउंट ऐड होगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे कि अभी हमने अपने PhonePe में दो बैंक अकाउंट ऐड किया हुआ है और यहाँ पर हम एक और बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं। अब यहाँ पर आपको दूसरा बैंक अकाउंट ऐड करना है तो उसके लिए आपको इस तरीके से स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड बैंक अकाउंट, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है select a bank link with और यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो हो जाएगा। यहाँ पर जो भी मैं बताने वाला हूँ उसको आप ध्यान से ज़रूर सुनें। तो दोस्तों यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि जो आपका PhonePe नंबर है उसी नंबर से आपका दूसरा बैंक अकाउंट भी लिंक होना चाहिए। अगर आपका दूसरा बैंक अकाउंट PhonePe नंबर से लिंक नहीं होता है और अगर यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट ऐड करेंगे तो यहाँ पर आपका ऐड नहीं होगा। तो दोस्तों एक बार फिर से सुने कि आपके PhonePe में जो मोबाइल नंबर है उसी मोबाइल नंबर से आपका दूसरा बैंक अकाउंट भी लिंक होना चाहिए। अगर लिंक नहीं होता है तो फिर आपका बैंक अकाउंट ऐड नहीं हो पाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर जो भी अपना बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं उस बैंक को यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर सारा बैंक आपको देखने को मिल जाएगा। अगर यहाँ से आप फाइंड नहीं कर पाते हैं तो आपको सर्च का आइकन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है और जो भी आपका बैंक नेम है उसको यहाँ पर आप सर्च करेंगे। जैसे कि हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है तो हमारा आ चुका है। अब इस पर हम सेलेक्ट करेंगे। अब सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर आपका बैंक फाइंड किया जाएगा जो कि हमारा फाइंड हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आपका पूरा बैंक का डिटेल्स आ जाएगा और यहाँ पर आपसे अब बोला जा रहा है सेट यूपीआई पिन, यानी कि इस बैंक के लिए आपको यूपीआई पिन बनाना है। तो बनाने के लिए आपको सेट यूपीआई पिन पर क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों उससे पहले यहाँ पर आपका यूपीआई आईडी भी क्रिएट हो जाता है। हो सकता है यहाँ पर आपका एडिट का ऑप्शन भी आ सकता है, अगर आप चाहे तो एडिट भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों सेट यूपीआई पिन के ऑप्शन में क्लिक करना है। अब जिससे क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना बैंक का जो एटीएम कार्ड है उसका नंबर फिल करना है। तो लास्ट यहाँ पर six digit card number fill करना है और जो भी आपका वैलिड डेट होता है आपके एटीएम कार्ड का उसको यहाँ पर आप फिल करेंगे। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं होता है तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है don't have a debit ATM card.
तो इस पर आप क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको हेल्प के सेक्शन में ले आए और यहाँ पर आपको जानकारी मिल जाएगा कि अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो कैसे अपना बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारे पास एटीएम कार्ड है तो हमने एटीएम कार्ड नंबर और इसका वैलिड डेट हमने फिल कर दिया। इस तरीके से आपको फिल कर लेना है। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। अब जैसे प्रोसीड पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपके मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा और यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल हो जाता है, जैसे कि हमारा फिल हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको यूपीआई पिन बनाना है। यहाँ पर जो भी यूपीआई पिन बनाएंगे उसी से आप लेन देन कर सकते हैं, यानी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी को मालूम है कि PhonePe में आप लेन देन करते हैं तो उसमें आपको यूपीआई पिन भी फिल करने का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पर इस बैंक का आपको यूपीआई पिन बनाना है। ऐसा नहीं कि आपने जो पहला बैंक अकाउंट ऐड किया वही यूपीआई पिन होगा। अगर उसी तरीके का यूपीआई पिन बनाना चाहते हैं तो उसको भी आप बना सकते हैं। और अगर आप अलग बनाएंगे तो जब इस बैंक से आप कहीं पर भी लेन देन करेंगे तो आप यहाँ पर जो भी यूपीआई पिन बनाएंगे उसी को आपको फिल करना पड़ेगा। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर आपको यूपीआई पिन बना लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको साइन के ऑप्शन में क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे फिर से यहाँ पर आपने जो भी यूपीआई पिन बनाया है उसी यूपीआई पिन को कंफर्म में भी आपको डाल देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको साइन के ऑप्शन में क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके से आपका वेरीफाई किया जाएगा। तो यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट करना है। तो दोस्तों इस तरीके से आपका बैंक अकाउंट ऐड सक्सेसफुली हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको डन के ऑप्शन में क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आप क्या-क्या इस्तेमाल कर सकते हैं तो सारा चीज़ यहाँ पर आपका ऑटोमेटिक इनेबल हो जाता है। अब यहाँ से आपको क्लोज कर लेना है। अब जैसे क्लोज करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा तीन बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। हमारा पहले दो बैंक अकाउंट था, अभी हमारा तीन हो चुका है। अब दोस्तों आपको ये भी जानना जरूरी है कि आपको कौन सा बैंक अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र करना है या फिर मंगवाना है, तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर हमने जो बैंक अकाउंट ऐड किया वो हमारा स्टेट बैंक है और हमारा पहले से bank of India account link है, लेकिन इसमें हमारा लिखा हुआ है प्राइमरी। प्राइमरी का मतलब ये होता है कि अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं लेन देन तो जो भी आपका प्राइमरी अकाउंट होता है उसी से आपका लेन देन होगा, बाकी जो आपका बैंक अकाउंट ऐड है उससे आपका ट्रांजैक्शन नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि प्राइमरी अकाउंट बनाना पड़ेगा और अगर आप नहीं बनाते हैं तो फिर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, यानी जब जब आप ट्रांजैक्शन करेंगे तो उस समय आपको ऑप्शन आ जाएगा बैंक अकाउंट सेलेक्ट करने का ऑप्शन, तो वहां से भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि एक ही बैंक से हम डायरेक्ट ट्रांसफर करें फिर उसके लिए आपको प्राइमरी अकाउंट ही बना लेना चाहिए। अगर आपको बनाना है तो आते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा व्यू ऑल पेमेंट्स मेथड, इस पर आप क्लिक करेंगे। वैसे यहाँ पर आपका सारा बैंक अकाउंट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम स्टेट बैंक को प्राइमरी बनाना चाहते हैं तो इस पर हम एक बार क्लिक करेंगे। अब जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेट एज प्राइमरी, इस पर आप क्लिक कर देंगे है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कंफर्म का ऑप्शन आ जाएगा, आपको कंफर्म के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इस तरीके से आपका प्राइमरी अकाउंट बन जाएगा। जैसे कि हमने बना दिया तो ये हमारा फर्स्ट में आ चुका है। अब यहाँ से लेन देन जो भी आप करेंगे तो वो आपका प्राइमरी अकाउंट से डायरेक्ट ट्रांजैक्शन होगा, यानी लेन देन आप कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो काफ़ी पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक करें और दोस्तों के भी साथ शेयर करें। तो चलिए बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।